हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है Life Science Cafe में और आप देख रहे हो 2005 का ASRB का क्वेश्चन पेपर जो तीन घंटे का है और इस तरह से आपने तैयारी करनी है। फर्स्ट पेपर देखते हैं, ये एक्चुअली हिंदी में है तो आपको इसको अगर आपको हिंदी में समझ में नहीं आ रहा तो थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से इंग्लिश में करना है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आप देख सकते हो, मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूँगी आज, आप स्नैपशॉट लें इसका और साथ में तैयारी भी करें अच्छे से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपको तीन पार्ट दिए गए हैं, दस, पाँच और पाँच, और इसमें जो ऑप्शन में भी एक क्वेश्चन दिया गया है, तापमान और जल प्रकाश संश्लेषण को कैसे प्रभावित करते हैं। तापमान और जल प्रकाश संश्लेषण को कैसे प्रभावित करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देख लें, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप और लिख भी सकते हैं अगर आपको लगता है तो, लेकिन ऐसा है कि हिंदी वाले बच्चे ही इसको अच्छे से समझ पाएंगे। थोड़ा सा आइडिया ले सकते हो आप। सी फोर प्रकाश संश्लेषण कार्बन चक्र में दो कोशिकीय प्रकारों के अंतर्गत चार अवस्थाएं सम्मिलित होती हैं, वे क्या हैं? ऑप्शन में देखिए, फोर्थ का क्वेश्चन मैं फिर से दिखा, सेकंड का क्वेश्चन दिखा देती हूँ आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में ग्लोबल वार्मिंग और इसके प्रभाव और कारण क्या है, ये देख सकते हो आप। साथ में आपको क्वेश्चन नंबर फोर देखने को मिलेगा यहाँ पे, इथिलीन के जैव संश्लेषण में सम्मिलित चरणों की व्याख्या कीजिए और साथ में इस प्रक्रम से जुड़े कुछ एंजाइमों का विशेष उल्लेख कीजिए। क्वेश्चन नंबर चार का सेकंड पार्ट ये है। फर्स्ट में अगर आप ये नहीं कर पा रहे हैं तो ये वाला कर सकते हैं, साइटोकाइनिन की जैव भूमिकाओं की व्याख्या कीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, बहुत छोटे क्वेश्चंस हैं, आप थोड़ा थोड़ा लिख भी लेंगे तो। चार पर आपको टिप्पणी देनी है यहाँ पे, एट ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें, सेवन क्वेश्चन भी इसमें है यहीं पे। रिसर्च में इनका क्या क्या कंट्रीब्यूशन है, इनमें से किसी दस पे आपको बताना है। आपको टोटल ऑप्शंस मिल रहे हैं फोर्टीन, देखिए बहुत ज़्यादा ऑप्शंस हैं। आप पढ़ के सबको जाएं, जिसका भी आपने एक्सप्लेन करना है अच्छे से या कर पा रहे हैं वो करें। क्वेश्चन नंबर एट सेवन में यहाँ पे ख पार्ट भी दिया हुआ है, पादप वृद्धि और विकास में मेलोनिक एसिड और सिकिमिक एसिड की इम्पोर्टेंस क्या है वो बतानी है आपने। क्वेश्चन नंबर एट स्नैपशॉट लीजिए और बाद में इसको सर्च करें और या फिर इसको इंग्लिश में कन्वर्ट करके आप सर्च करके आंसर देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पे दिया है, फसली पौधों में उच्च तापमान सहनता की यांत्रिकी व्याख्या कीजिए। साथ में ये भी है और अगर आप ये नहीं कर पा रहे हैं तो आपको ऑप्शन में ये दिया गया है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए। तो ये सारे दस क्वेश्चंस हैं, मुझे लगता है कि आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे हिंदी से भी, और अगर नहीं समझ पा रहे हैं तो आप साथ में हेल्प ले सकते हो गूगल पे, हर चीज़ को ये ट्रांसलेट करके बताते हैं आपको, ठीक है। Thank you for watching Life Science Cafe. I hope आपको ये समझ आ रहा होगा। और अगर स्नैपशॉट लेना है तो मैं छोटा कर देती हूँ इसको एक बार, एक साथ अगर आपने लेना है तो। ये 2005 का पेपर है। Thank you for watching Life Science Cafe. पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहें, सफलता ज़रूर मिलेगी।